Hello everyone, welcome again on my YouTube channel creative and info hub. तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गणित की पाठ योजना, जिसका उप विषय है ठोस आकारों का चित्रण। ये कक्षा सातवीं के लिए है। तो देखते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले Lesson plan लिखते समय आपको अपने पेज के, अपने फाइल के बीच में पाठ योजना और सीरियल नंबर डालना होता है। उसके बाद आप लिखते हैं छात्र अध्यापिका का नाम, जिसमें आपका नाम आता है। उसके नीचे हम लिखते हैं विषय, उप विषय। विषय में आप गणित लिखेंगे और उप विषय में आप ठोस आकारों का चित्रण। इसी के राइट साइड पे आप लिखेंगे डेट, कक्षा और समय, यानी कि अवधि, कितने पीरियड, टाइम ड्यूरेशन क्या है आपकी Class का, वो आप यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद हमारा आता है विशिष्ट उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य हम बार बार नहीं लिखते हैं, इसलिए हम एक ही बार में विशिष्ट उद्देश्य लिखते हैं। सबसे पहले छात्र थ्री डी और टू डी आकृतियाँ कैसी होती हैं उनसे परिचित हो पाएंगे। छात्र ठोस आकृतियों को समझ पाएंगे। थर्ड हमारा है छात्रों में लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई व गहराई जैसे प्रत्ययों की समझ हो पाएगी। उसके बाद फोर्थ हमारा है छात्रों में किसी वस्तु के शीर्ष कोर फलर पहचानने और समझने की क्षमता उत्पन्न होगी। उसके बाद हम लिखते हैं शिक्षण विधि, जिसमें मैंने लिखा है व्याख्या, प्रदर्शन, क्रियाकलाप और चर्चा विधि। इसके बाद हम लिखेंगे शिक्षण सहायक सामग्री, टू डी व थ्री डी आकृतियाँ प्रस्तुत करते हुए कुछ वस्तुएं। इसके बाद हम लिखते हैं पूर्व ज्ञान। अध्यापिका के अनुमान अनुसार छात्र विभिन्न आकृतियों से परिचित होंगे। इसके बाद हम लिखते हैं पूर्व ज्ञान परीक्षण, जिसमें हम तीन कॉलम्स बनाते हैं, जिसमें पहला क्रम संख्या, देन संभावित प्रश्न जो छात्र अध्यापिका पूछती हैं, एंड लास्ट में हम लिखते हैं संभावित उत्तर। तो पहला हमारा है छात्र अध्यापिका छात्रों के समक्ष भावित कविता का वाचन करती है। गोला हूँ मैं पर उछल भरी गोंद की तरह, उछलकारी गेंद की तरह, क्यूब हूँ मैं पासे की तरह जिससे आप खेलते हो, बेलन हूँ मैं मानो कोन की तरह, बताओ मैं कौन हूँ। तो ये हो जाएगी, इसका आंसर हो जाएगा आकृतियाँ। तो यहाँ पे मेरी फ्रेंड ने पहेली पूछ के बच्चों से पूर्व ज्ञान परीक्षण उनका किया है। उसके बाद हम इसी को कनेक्ट करते हुए अपने टॉपिक की अनाउंसमेंट करते हैं, जिसको हम उद्देश्य कथन बोलते हैं। तो हम अनाउंसमेंट करेंगे कि आज हम सभी ठोस आकारों का चित्रण अध्ययन करेंगे। उसके बाद हमारा आता है प्रस्तुतिकरण, जिसके लिए हम इस तरीके से एक टेबल बनाते हैं, जिसमें सबसे पहले क्रम संख्या, उसके बाद शिक्षण बिंदु, उसके बाद कक्षा कक्ष क्रियाकलाप और लास्ट में हम लिखते हैं मूल्यांकन। जो आपकी टीएलएम है उनका मिनिएचर आपको प्लेन साइड पे लगाना होता है और प्लेन साइड पर ही आप ब्लैक बोर्ड वर्क करके दिखाते हो। ओके सो गाइज़, इसी तरीके के और भी डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट के अलग अलग क्लासेस के लेसन प्लान्स आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगे। आप मेरे चैनल पे Lesson plan की Playlist उसके लिए चेक कर सकते हो। सो कंटिन्यू करते हैं हमारा Lesson plan. सबसे पहले हम लिखेंगे आकृतियाँ, जिसमें आता है छात्र अध्यापिका छात्रों के विभिन्न प्रकार की आकृतियों का प्रदर्शन करती है तथा छात्रों को उनके नामों से परिचित करवाती है। अब यहाँ पे छात्र अध्यापिका डिफरेंट डिफरेंट जो शेप्स हैं जैसे कि त्रिभुज, ट्रायंगल, वृत्त, आयत, वर्ग, चतुर्भुज, वो बच्चों को दिखाती है और उनका नाम उन्हें बताती है। अब मूल्यांकन में हम पूछेंगे आप सभी ने इस प्रकार की आकृतियाँ कहाँ कहाँ देखी हैं। उसके बाद आता है त्रिविमीय आकृतियाँ। आई थिंक यहाँ पे थ्री डी ऑब्जेक्ट्स की बात हो रही है। इसमें छात्र अध्यापिका छात्रों के समक्ष उभरी हुई आकृतियाँ प्रस्तुत करते हुए उन्हें थ्री डी आकृतियों के बारे में बताते हुए कहती है कि ऐसी आकृतियाँ जिनकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई होती है, जो स्थान घेरती हैं, वे थ्री डी आकृतियाँ कहलाती हैं। अब यहाँ पे वो कुछ टीएलएम उन्हें दिखाती हैं और फिर उनसे पूछती हैं कि थ्री डी आकृति क्या होती है, उदाहरण दो। उसके बाद यहाँ पे थर्ड पॉइंट हमारा है टू डी आकृतियाँ। छात्र अध्यापिका छात्रों के समक्ष कुछ टू डी आकृतियाँ जैसे कि स्क्वायर, सर्कल, ट्रायंगल प्रस्तुत करते हुए बताती है कि ऐसी आकृतियाँ जिनके केवल लंबाई और चौड़ाई होती है टू डी कहलाती है। अगेन हम यहाँ पे मूल्यांकन के लिए बच्चों से उनके कुछ एग्जाम्पल्स पूछ सकते हैं। इसके बाद हम उनसे फलक, किनारे और शीर्ष के बारे में बताएंगे। तो छात्र अध्यापिका छात्रों को किसी आकृति के फलक, किनारे और शीर्ष क्या होते हैं, इसके लिए श्यामपट्ट पर घन की आकृति बनाते हुए छात्रों को इन प्रत्ययों से अवगत कराती है। हम ब्लैक बोर्ड पे क्यूब का बनाएंगे और बच्चों को वो समझाएंगे कि इसमें ये इसका शीर्ष है, ये किनारे हैं और ये फलक हैं। और मूल्यांकन के लिए हम बच्चों से पूछ सकते हैं कि एक त्रिभुज में कितने किनारे होते हैं, कितने एक आयत के कितने फलक होते हैं। उसके बाद हम बच्चों के लिए एक एक्टिविटी कराएंगे। तो यहाँ पे मेरी फ्रेंड ने एक्टिविटी लिखी है। छात्र अध्यापिका छात्रों को एक शीट देंगी जिसमें कुछ आकृतियाँ बनी होंगी। सभी छात्रों को उन आकृतियों को पहचान कर उनके शीर्ष, किनारे और फलक बताने होंगे। इसके बाद फिफ्थ पॉइंट हमारा है ठोस आकारों का चित्रण। छात्र अध्यापिका छात्रों को बताती है कि ठोस आकारों का चित्रण किया जा सकता है, जैसे पेपर पर आदि।
जो थ्री डी होते हैं, जो थ्री डी शेप्स होती हैं, उनको भी हम पेपर पे ड्रॉ कर सकते हैं। क्या त्रिभुज का चित्रण किया जा सकता है? मूल्यांकन के लिए इस तरीके के प्रश्न आप पूछ सकते हैं। उसके बाद सिक्स पॉइंट हमारा है एक ठोस भागों को देखने की विधियाँ। छात्र अध्यापिका छात्रों को बताती है किसी ठोस आकार या वस्तु के अन्य भागों को देखने देखने की तीन विधियाँ होती हैं। पहली अनुप्रस्थ, तीसरी थ्री डी आकार की टू डी छाया देखना, तीसरी विधि है किसी वस्तु को सामने परख और ऊपर से देखना। मूल्यांकन के लिए हम पूछेंगे कि ठोस वस्तु को देखने की कौन-कौन सी विधि है वो बताइए। इसके बाद हम एक रिकैप्चुलेट करेंगे अपनी क्लास को बाइंड अप करने से पहले, जिसमें हम पूछेंगे कि टू डी आकृतियाँ क्या होती हैं। उसके बाद सेम एज इट इज़ हम पूछेंगे कि थ्री डी आकृति क्या होती है। थर्ड क्वेश्चन हम पूछ सकते हैं कि ठोस आकृति के अन्य हिस्सों को देखने की कौन-कौन सी विधि है। एंड लास्ट हम पूछेंगे शीर्ष, किनारे और फलर क्या होते हैं। तो बच्चे इनका आंसर करेंगे, जिससे कि हमने जो पढ़ाया क्लास में वो उनको एक बार रिवाइज हो जाएगा। उसके बाद हम करते हैं आओ करें। इसको हम अधिगम विस्तार भी लिख सकते हैं या फिर गृह कार्य भी लिख सकते हैं। इसमें मैंने तीन क्वेश्चंस पुटअप किए हैं। पहला है अपनी रुचि अनुसार किसी एक थ्री डी आकृति बनाइए। सेकंड है किन्हीं पांच आकृतियों का चित्रण करें। जब उन वस्तुओं पर प्रकाश पड़ता है तो उसकी छाया किस तरफ होती है उसका चित्रण करें। थर्ड और लास्ट है टू डी आकृतियों का प्रयोग करते हुए एक चित्र बनाएं। सो गाइज, ये था आज का Lesson plan जिसका टॉपिक था थ्री डी और टू डी आकृतियाँ। इसी तरीके के और भी लेसन प्लान्स इस चैनल पे, इस चैनल की Playlist पे अवेलेबल हैं, आप उन्हें भी जाके चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे, किसी स्पेसिफिक क्लास के लिए ही Lesson plan चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन करके कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। सो थैंक यू गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए Lesson plan वीडियो के साथ।